हेई नमस्याद दोस्तों आप सभी कर नहीं वीडियो में स्वागत है तो फाइनली इस साल का लास्ट हमको वीकली अपडेट आ गया है जो कि यह 9.7.12.28 तो यह इस साल का आखरी अपडेट है और नेक्स अपडेट हमको 2018 में मिलेगा तो यहां पर बात करने हैं तो थोड़े बहुत ऑप्डेमाईजेशन देखने को मिल जाता है तो इस बार के वीकली अपडेट में भी ज्यादा चीज हमको देखने को नहीं मिलती है 167 MB की यहां पर यह अपडेट आपको यहां पर देखने को मिल जाती है सिंपली मैं पहले यहां पर इसको अब्डेट कर लेता हूं और रिबूट करके फिर मैं आपको दिखाता हूं क्या नया आपको यहां पर देखने को मिल जाता है तो फाइनली मैंने यहां पर रिबूट कर लेता हूं इसको रिबूट करते ही यहां पर आप देख पाएंगे कि यहां पर what's new में अगर मैं आपको दिखाऊं तो वही चीज़ आपको पुरानी देखने को मिल ली है तो मैं आपको MIUI के change log पे देखने को लेके चलता हूँ MIUI General Forum पे तो यहां पर सबसे पहले आप देखेंगे कि Mi 6 और Mi Max 2 के लिए यह Suspend हो गई है तो इसमें आपको यहां पर Suspend हो जाती है पिछली बार भी Suspend हो गई थी शायद तो इस पर देखने के change log में तो आपको new full screen gashers देखने को मिल जाते हैं जो कि अभी सिफ फोर या चार ही फोन में आपको यहां पर देखने को मिलते हैं उसके बाद fixes में जैसे कि आपको top side setting is stored automatically in Mi browser देखने को मिल जाएगी अगर यह आपको full screen gashers की बात करूं तो यह सिफ अभी Redmi 5 5 Plus Mi Mix 2 के लिए आपको देखने को मिलता है तो यह gestures आपको देखने को मिल जाएंगे तो अभी यह हमको नहीं मिले हैं तो मैं नहीं बता सकता कि आपको इसमें क्या generally आपको क्या फायदा होगा उसको उसके बाद dual apps में आपको fix किया क्या है WhatsApp का contract में और app wall full force close हो जा रहा था सब्सक्राइब हैं यहाँ पर हम और बात करें कि यहाँ आपको और क्या नहें देखने को मिल जाता है तो वैसे और कुछ नहाँ आ है आपको यहाँ आपको औरозмयो देखने को मिल जायabling जेंग तो यहाँ पर यहां अगर मैं आपको चाइना डेवलेपर रों क pension की बता हूं तो यहां पर अच्छी बात है हो सकता है हमारे Redmi Note 4 के लिए भी यह आज है क्योंकि यह batch में पहले आता है पहले देखने को मिल जाते हैं तो आप पहले टेस्ट होती है उसके बाद यहां पर ग्लोबल में आते हैं तो आइधिंग कि यहां पर हमको Android Oreo जरूर फ्यूचर में को देखने को मिल जाएगा अगर मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है यहां पर आपको चाहिना डेवलपर अगर आपको इंस्टॉल करने हैं तो आप वह भी कर सकते हैं फोरम कर लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जाके उसको चेक कर सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं इसमें भी Android Oreo और फुल स्क्रिंग एशर तो फुल स्क्रिंग एशर अभी सिर् Android and Redmi 545 Plus के लिए ही आपको यहां पर देखने को मिलता है तो यहां पर अगर आपको बात कर लें अपडेट की तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो रिसेंट वैन्यू है वह आपका यहां पर थोड़े बहुत आपको कर्फ देखने को मिल जाते हैं राउंडेट कॉर्णर से वाले फोन बहुत जड़ी देखने को मिलेंगे और यहां पर स्प्लेट स्क्रीन के बात करें तो आपको यहां पर नोटिफिकेशन आ जाता है कि जो भी आपका एप सपोर्ट करता है नहीं करता है तो इसको इसलिए आप आपको यहां पर पूरा अच्छा सा बड़ा सा आप आपको यहां पर नोटिफिकेशन देने लगता है उसके बाद दूसरी अपडेट के बात करें तो आप एक स्क्रीन में आप डाल लेते हैं उसके बाद नीचे आपको पूरे आपको दिखाने लगए कि कौन-कौन सा एप आप यहां पर support कर रहा है और कौन-कौन सा एप आपको आपको नहीं कर रहा है तो यह भी अच्छी चीज है कि आपको notification पहले ही आप उपर बाहर में दिखने को मिल जाएगा कि आपको कौन app support करेगा कौन नहीं हलाकि सारे आप आप आपको support कर सकते हैं इसके लिए आप developer option में जाके अंदर उसको force display screen में करना पड़ेगा तो आपके सारे app developer में यूज होने लगे उसके बाद बात करें तो एक और update हमको देखने को मिलती है security में यहां पर आप देख पाएंगे कि second space में भी थोड़े बहुत fix किये गया है इसमें आपको confirmation मांगता है आपको second space अनेबल करने से पहले उसके बाद आपको यहां पर एक gaming speed boost का भी option देखने को मिल जाएगा तो यह भी एक नया option आपको यहां पर देखने को मिलता है जिसकी मरद से आप अपने gaming experience को optimize कर सकते हैं तो यहां पर पहले देख सकते हैं optimize performance optimise connection speed और dnd mode भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा तो यह काफी अची बात है कि आपको यहां पर gaming के लिए MIUI नया सा अपना gaming speed booster यहां पर अनेवल कर दिया है तो इसके मद से अगर आप gamer है तो बहुत ही अच्छे से यहां पर आप gaming कर पाएंगे तो यह एक अच्छी बात है कि इसमें आपको देखने को मिल जाता है मैंने भी इसको यूज नहीं किया है तो मैं इसके लिए आपको ज़्यादर नहीं जानगा ही देख सकता है कितने अच्छा इसका performance देखने को मिल जाता है और यहां बात करें एब वाल्ट की तो यहां पर भी थोड़े बहुत fix किया गया है बहुत से फोन में यह force close हो जा रहा था एब वाल्ट एब वाल्ट के साथ बहुत सारी problem रहती है यहां पर तो इसको भी थोड़ा fix किया गया है यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ा customization भी यहां पर इसको fix करके यहां पर दिखाया गया है इसके अलावा आला कि और कोई नया चीज यहां पर आपको देखने को नहीं मिलता है और हमको यहां पर देखने को मिलता है कि ब्राउजर में अब जैसे ही आप कोई भी site खोलते हैं अपनी top site जैसे आप मैंने facebook खोली और गलती से आपका browser force close या बंद हो जाता है तो हम पहले देखते थे वो दुबारा से हमको वही खोलना परता था लेकिन इस बार आप देखेंगे कि directly वही site जो आपकी close हो गई थी गलती से वही फिर से खोल जाती है तो यह हमको same चीज जैसे UC browser या Chrome अगर आप use करते हैं तो उसमें आपको देखने को मिलती थी तो उसका भी support यहां पर दे दिया गया है तो browser भी दीरे दीरे improve हो रहा है क्योंकि बहुत चीजे हैं जो भी browser में हमको नहीं देखने को मिलती है जैसे कि आपको desktop mode वो भी अंदर से आपको जाके enable करना पड़ता है तो उसको भी यहां पर fix किया गया है लेकिन अभी भी हमको desktop mode नहीं देखने को मिलता है उसके लावा WhatsApp में हमको जो problem आ रहे थी कि WhatsApp के अगर आप dual WhatsApp यूज़ कर रहे थे तो दूसरे वाले WhatsApp में आपको यहां पर contact का option नहीं दिखा रहा था कि आपके कौन कौन से contact है आप उनको add नहीं कर पा रहे थे तो उनको भी यहां पर fix किया गया है और कोई खास update आपको यहां पर नहीं देखने को मिलता है हाला कि इस time अगर मैं आपको कहूं तो बीटा रोम बहुती अच्छे से चल रही है इंप्रूफ है और एक bug वो जो मैंने हर वीडियो में आपको notice कराया है कि यह reason हमारा हमेशा China ही दिखाता है इसको भी अभी तक fix नहीं किया गया है कि इंडिया में इसका reason दिखा है बाले